नमस्कार, मैं Ravish kumar. maharashtra की राजनीति में जो कुछ हुआ उसका इल्जाम वहां की राजनीति में पैसे के रोल पर इस तरह से डाला जा रहा है जैसे बाकी राज्यों में राजनीति सत्तू फांक के होती है। पैसा पैसा का नाम लेकर जिस राजनीति को नॉर्मल बताया जा रहा है, ऐसा कहने वाले लोग बहुत चालू हैं। वे इस सवाल को उठाने का साहस नहीं कर पा रहे हैं कि 27 जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जिस ncp को महाभ्रष्ट बता रहे थे, उसी के विधायक उनकी सरकार में शामिल होते हैं और एक विधायक उप मुख्यमंत्री बन जाते हैं। शरद पवार की सहमति है या नहीं, इसके नाम पर भी चर्चाओं को भटकाया जा रहा है ताकि यह सवाल ना पूछा जा सके कि जिस ncp को प्रधानमंत्री ने खुद भ्रष्ट बताया है उसके विधायकों को अपनी सरकार में क्यों शामिल किया गया। क्या इनके शामिल होने में modi की सहमति है या नहीं? शरद पवार की सहमति पर बात हो रही है, modi की सहमति पर बात ही नहीं कर रहे हैं। शरद पवार ने ट्वीट किया है कि ncp के राष्ट्रीय अध्यक्ष के नाते उन्होंने प्रफुल्ल पटेल और सुनील तटकरे को पार्टी से निकाल दिया है। दोनों को दल विरोधी गतिविधियों में शामिल होने के कारण निकाला गया है। नरेंद्र राणे जो मुंबई ncp के कार्यकारी अध्यक्ष थे, उनको भी निकाल दिया गया है और विजय देशमुख को भी। पवार ने अब उन सबको निकालना शुरू कर दिया है जो अजीत पवार के साथ बैठक में शामिल थे। ncp ने दल बदलने वाले विधायकों के खिलाफ कोर्ट में याचिका भी दायर की है। जिस पवार को सब इस खेल में शामिल बता रहे थे, अब उसी पवार को साबित करना पड़ रहा है और वे साबित करने की राह पर चलते हुए नजर भी आ रहे हैं कि खेल उनके साथ हुआ है, वे इस खेल में शामिल नहीं थे। अरब सागर की इन लहरों ने maharashtra के कई नेताओं का दौर देखा है। यहां की जनता भी कंफ्यूज नहीं है और ये लहरें भी नहीं। इन्हें साफ-साफ पता है कि जहाज लूटने वाले कौन लोग हैं। गोदी एंकर भले ही कहते रहे कि शरद पवार राहुल गांधी के साथ दिख गए तो ncp के विधायक अपनी पार्टी छोड़ गए और मुख्यमंत्री शिंदे के नेतृत्व वाली bjp सरकार में मंत्री बन गए। मगर इन लहरों को पता है कि करीब ढाई साल तक maharashtra में कांग्रेस, शिवसेना और ncp की सरकार चली, तब तो ncp में बगावत नहीं हुई। शरद पवार और राहुल गांधी तो कई बार मिले हैं और दोनों की खूब तस्वीरें भी हैं। तो अब ऐसा क्या हुआ कि पटना की बैठक में राहुल को देखकर ये विधायक bjp के साथ चले गए? इन लहरों को पता है कि उस बैठक में तो और भी कई नेता मौजूद थे, फिर राहुल गांधी को क्यों बहाना बनाया जा रहा है और उन्हें क्यों निशाना बनाया जा रहा है? राहुल गांधी तो अब चुनाव भी नहीं लड़ सकते। ना पटना की बैठक में राहुल गांधी को प्रधानमंत्री का उम्मीदवार चुना गया, ना शरद पवार या प्रफुल्ल पटेल ने ऐसी कोई शर्त रखी। समंदर की लहरों को देखकर उसकी गहराई बताने वाले गोदी एंकर को दरअसल कुछ भी पता नहीं है, ना ही वे पता करने वाले असली सवालों को पूछने के लायक रह गए।
इसलिए कि गोदी मीडिया प्रधानमंत्री नरेंद्र modi से सवाल ना करें कि हम आपकी बात पर कैसे भरोसा करें। आपने मध्य प्रदेश के bjp नेताओं से कह दिया कि ncp भ्रष्ट पार्टी है और महाराष्ट्र में bjp की सरकार में ncp के विधायक शामिल हो जाते हैं। इस सवाल से पूछने भर से गोदी मीडिया की दुकान बंद हो जाएगी, इसलिए उसके एंकरों ने पुरानी दुकान चालू कर दी, राहुल गांधी को जिम्मेदार बताना शुरू कर दिया। जिस दिन राहुल गांधी को इतनी बड़ी टूट का जिम्मेदार बताया जा रहा था, उस दिन राहुल गांधी तेलंगाना में रैली कर रहे थे। इस रैली में भीड़ तो दिखती है और इसे कवर करने का तरीका भी 2014 के modi की रैली से मिलता जुलता है। बस फर्क यह है कि तब भी modi के साथ अनेक चैनल थे और आज भी हैं। राहुल की रैली में आज भीड़ है मगर उनके साथ कोई चैनल नहीं, और उनकी पार्टी के नेता गोदी मीडिया को कोस रहे हैं कि चैनलों पर यह क्यों नहीं दिखाया जा रहा। यह कहना बहुत ज्यादा होगा कि ncp की टूट का यह दिन इसलिए चुना गया ताकि तेलंगाना की रैली को ना दिखाया जाए। सच्चाई यही है कि 2 जुलाई को ncp नहीं टूटती तब भी गोदी मीडिया राहुल की इस रैली को नहीं दिखाता। और उससे भी बड़ी सच्चाई यह है कि इसके बाद भी कांग्रेस के बड़े नेता और प्रवक्ता इन्हीं गोदी चैनलों के गोद में बैठकर इंटरव्यू देते हुए नजर आते। तो यह बात बोगस और बकवास है कि शरद पवार राहुल गांधी के साथ पटना में दिख गए, इसलिए अजीत पवार bjp की सरकार में चले गए। अजीत पवार के दल बदल की बात बहुत पहले से हो रही है। अब शरद पवार की मंजूरी से हुआ या उनसे बगावत हुई है, यह तो शरद पवार ही बेहतर बता सकते हैं। और उनके जवाब को कितना स्वीकार करेगी जनता, यह लोगों में पवार की विश्वसनीयता पर निर्भर करता है। जनवरी का महीना खत्म होने वाला था और गौतम अदाणी के खिलाफ, उनकी कंपनियों के खिलाफ हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी। राहुल गांधी अदाणी के खिलाफ आक्रामक होने लगे थे, तभी शरद पवार की मुलाकात अदाणी से होती है। तब विपक्ष संयुक्त संसदीय समिति से हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के आलोक में जांच की बात कर रहा था। इस बार खुद पवार ने विपक्ष की मांग को कमजोर कर दिया और कहा कि जेपीसी की मांग में दम नहीं है। लेकिन विपक्ष की नाराजगी के बाद कुछ दिनों के भीतर ही बयान में बदलाव किया, कहा कि अगर पूरा विपक्ष मांग करेगा तो वे जेपीसी का विरोध नहीं करेंगे और साथ देंगे। इसके कुछ दिन बाद अदाणी से मुलाकात भी की, जिसके बाद bjp के नेता, IT cell और गोदी मीडिया के एंकर उछल कूद मचाने लगे कि विपक्ष की मांग में अब कोई दम नहीं। गोदी मीडिया जितना सरकार का साथ देती है, सरकार भी उतना अपनी सरकार का साथ नहीं देती। bjp के कितने ही मंत्री अदाणी और पवार की मुलाकात को लेकर ट्वीट करने लग गए थे। यह सही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र modi 2014 से ही ncp को महाभ्रष्ट बताते रहे हैं, लेकिन इसके बाद भी नरेंद्र modi ने शरद पवार को जेल में डालने से लेकर सजा दिलाने की हिम्मत नहीं की। शरद पवार जरूर प्रधानमंत्री modi की राजनीति के खिलाफ रहे हैं, मगर उन्होंने इस तरह से हमला कभी नहीं किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के साथ संवाद का रास्ता भी बनाए रखा।
बल्कि कुछ मौके ऐसे भी आए जब उनकी पार्टी कांग्रेस और शिवसेना के साथ मिलकर सरकार बनाने की तैयारी कर रही थी और खबर आती है कि शरद पवार ने नरेंद्र modi से मुलाकात कर ली है। हिंदू अखबार की यह खबर देखिए, 30 जून 2022 की है। अखबार लिखता है कि राज्यपाल कोश्यारी ने महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लगाने का प्रस्ताव भेज दिया है। ठीक उसी वक्त ncp, शिवसेना और कांग्रेस सरकार बनाने की रणनीति पर बात कर रही थी, लेकिन शरद पवार प्रधानमंत्री modi से मिलने चले गए। कारण बताया कि राज्य के किसानों की हालत खराब है, उनके लिए प्रधानमंत्री से मिलने गए। तब भी ncp, शिवसेना और कांग्रेस के नेता मुश्किल में आ गए कि अब क्या जवाब दें। बाद में शरद पवार के साथ उद्धव ठाकरे की बातचीत हुई और महाविकास अघाड़ी के नाम से सरकार बनी। ठीक इसी तरह कुछ महीनों के बाद जून 2022 में महाविकास अघाड़ी की सरकार गिरने से पहले 6 अप्रैल 2022 को पवार modi से मिलने चले गए। दोनों की मुलाकात करीब 20 मिनट चली। उस समय एमवीए के नेताओं पर ईडी का शिकंजा गहरा हो रहा था। महाराष्ट्र के गृहमंत्री अनिल देशमुख को सीबीआई ने गिरफ्तार कर लिया था और संजय राउत के खिलाफ ईडी ने कार्रवाई की थी। उस समय शरद पवार ने कहा था कि प्रधानमंत्री से संजय राउत को लेकर बातचीत हुई। पत्रकारों ने जब पूछा कि प्रधानमंत्री ने क्या कहा तो उनका जवाब था कि उन्होंने प्रधानमंत्री की प्रतिक्रिया नोट नहीं की। यही नहीं, इस बैठक के बाद पत्रकारों ने जब अजीत पवार से पूछा तो उन्होंने कहा कि इस बैठक के बारे में पता नहीं। ठीक उसी तरह से जब 2 जुलाई की बैठक के बारे में शरद पवार से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि इस बैठक के बारे में पता नहीं, अजीत पवार विपक्ष के नेता हैं और बैठक बुला सकते हैं। अब उसी अजीत पवार को दल विरोधी गतिविधियों में शामिल होने के आरोप में शरद पवार ने पार्टी से निकाल दिया है। इस बार प्रफुल्ल पटेल से लेकर अजीत पवार तक विकास के नाम पर शिंदे के की सरकार में शामिल हो गए हैं। यह बड़ा झटका है शरद पवार की राजनीति के लिए और महाराष्ट्र की जमीन से पैदा हुई राजनीतिक दलों के लिए। शिवसेना के बाद ncp दूसरी बड़ी पार्टी है जो महाराष्ट्र की राजनीति की पहचान राष्ट्रीय स्तर पर रखती थी। दोनों ही पार्टियां समाप्त कर दी गई हैं। आपको यह तस्वीर याद होगी, 2019 में सतारा में पवार भाषण दे रहे थे, बारिश होने लगी और भीगने लगे, भाषण नहीं रुका।
की आम्हाला काही निवडणुकीमध्ये काही दिसतच नाही.
उनके कार्यकर्ताओं में जोश भर गया कि उनका नेता मोर्चे पर खड़ा है।
मी त्यांना जाहीर फळ्यावर सांगितलं,
मामला यह था कि शरद पवार और अन्य पर ईडी ने 25,000 करोड़ के कोऑपरेटिव घोटाले का मामला दर्ज किया था।
आमचे अनेक सहकारी आहेत आणि मी आज या ठिकाणी ही इथं सबंध महाराष्ट्राला सांगणार आहे की सातारा जिल्हा शब्दाचा पक्का चुकीच्या गोष्टीचं निर्धार करणारा तुम्हाला शुभेच्छा देतो.
रोज उन्हें ललकारा जाता था कि ईडी बुलाएगी, ईडी ने समन नहीं भेजा, मगर पवार ने कह दिया वे ईडी के दफ्तर जाएंगे। तब पुलिस को कहना पड़ा कि आप मत आइए, कानून व्यवस्था की समस्या हो जाएगी, और पवार नहीं गए।
आणि.
अंत में इस केस का क्या हुआ, भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई की गारंटी देने वाले प्रधानमंत्री modi ही बता सकते हैं। लेकिन यह रिश्ता क्या है? पवार ईडी के पास जाना चाहते थे, पुलिस रोकने लगी कि कानून व्यवस्था की समस्या हो जाएगी, और यह सुविधा केवल उन्हें मिली, राहुल गांधी को नहीं मिली। ऐसा लगता है कि प्रधानमंत्री को तय करने में 10 साल लग गए।
कि बयासी साल के इस नेता को राजनीतिक रूप से निपटाएं या ईडी के जरिए। लगता है इस बार दोनों में संतुलन साध लिया गया। राजनीतिक रूप से भी शरद पवार को निपटाने की कोशिश की गई और ईडी के सहारे भी। सवाल प्रधानमंत्री से है कि अगर ncp महाभ्रष्ट पार्टी है तो शरद पवार 10 साल में एक बार भी जेल क्यों नहीं गए? मेरी राय में प्रधानमंत्री नरेंद्र modi से यह सवाल पूरे देश में और bjp के भीतर के तमाम नेताओं में एक ही नेता पूछ सकते हैं और उनका नाम है किरीट सोमैया। अक्खा इंडिया में किरीट सोमैया के अलावा प्रधानमंत्री modi से यह सवाल कोई नहीं कर सकता। एक साल से ncp के एक विधायक हसन मुशरिफ को भ्रष्ट साबित करने में लगे थे। तरह तरह के दस्तावेज से साबित करते रहते थे कि हसन मुशरिफ ने 1500 करोड़ के घोटाले किए हैं। इस जुनून में किरीट सोमैया ने काफी रिस्क ले लिया और उनके पास जुडिशियल ऑर्डर की कॉपी पहुंच गई। तब बॉम्बे हाईकोर्ट ने न्यायिक जांच का आदेश दिया कि जिला कोर्ट के प्रिंसिपल जज पता लगाएं कि कैसे किरीट सोमैया को जुडिशियल ऑर्डर की कॉपी मिल गई, जबकि कुछ घंटे पहले ही ऑर्डर पास हुआ था। बॉम्बे हाईकोर्ट ने जांच अधिकारी से यह भी कहा कि पता लगाइए कि किरीट को एफआईआर की कॉपी मजिस्ट्रेट से पहले कैसे मिली। अभी 11 अप्रैल को किरीट ने अपना वीडियो डाला और मराठी में ट्वीट किया कि कोर्ट ने अब हसन मुशरिफ की आगे की कार्रवाई का रास्ता साफ कर दिया है। अब ईडी आगे भी सख्त कार्रवाई कर सकती है। किसानों से धोखाधड़ी, करोड़ों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग, बैंक के साथ गड़बड़ी, सैकड़ों करोड़ का घोटाला।
झालेला गैरव्यवहार दोन हजार कोटीचा घोटाळा मुश्रीफ साहेब आता बॅग भरून तयार राहा.
मुशरिफ साहब अब अपना बैग पैक करें और तैयार रहें। बताइए, जिस हसन मुशरिफ को किरीट सोमैया बैग पैक कर तैयार रहने के लिए कह रहे थे कि अब जेल जाने के दिन आ गए हैं, वो तो मंत्री बनकर उनकी सरकार में आ गए और हसन जी के नेता अजीत पवार उप मुख्यमंत्री बन गए। मुझे नहीं पता कि किरीट भाई के पास पैक करने के लिए अपना कोई बैग है कि नहीं। अगर बैग होगा भी तो उनके पास जाने के लिए कौन सी जगह बची है। लेकिन उनके साथ गजब हो गया। टूट हुई ncp में और हंसी उड़ रही है भाजपाई नेता किरीट सोमैया की। 4 अप्रैल को किरीट सोमैया ने ट्वीट किया था कि ईडी ने हसन मुशरिफ से जुड़े व्यक्ति के 9 ठिकानों पर छापे मारे हैं। हसन मुशरिफ को हिसाब देना पड़ेगा। बताइए आप लोग, किरीट सोमैया क्या करें, आप लोग बताइए। अब तो उन्हें हसन मुशरिफ से मिलने के लिए टाइम लेना पड़ेगा। किरीट भाई ने कौन सी गलती की जो उन्हें इतनी बड़ी सजा दी गई, जिसे भ्रष्टाचारी साबित कर रहे थे, modi जी ने उसे ही मंत्री बनवा दिया। मैं आप सभी से गुजारिश करूंगा कि हंसना बंद कीजिए, यह मैटर बहुत सीरियस है। मुझे पूरा यकीन है कि जब किरीट सोमैया ने प्रधानमंत्री modi का यह भाषण सुना होगा कि भ्रष्टाचारी को नहीं छोड़ने की गारंटी दे रहा हूं, वे गर्व से भर गए होंगे, काफी गर्व हुआ होगा।
उनकी जगह मैं होता तो खुशी से समंदर में छलांग लगाता, लेकिन जो हो गया किरीट सोमैया के साथ वो मेरे साथ हुआ होता तो उस हालत में तालाब के किनारे जाता, दो लोटा पानी से नहाकर चुपचाप घर चला जाता ताकि कोई देखे नहीं। परिवारवाद से नफरत करते हैं और परिवारवाद को पार्टी में ले आते हैं। अजीत पवार, ज्योतिरादित्य सिंधिया और अब चिराग पासवान के मंत्री बनाने की चर्चा चल रही है। ये लोग किस कोटे से परिवारवादी नहीं है, जरा बताइए। और केवल राहुल गांधी ही हैं, ये भी बताइए। जनता से कहते हैं कि गांधी परिवार के बच्चों के लिए वोट मत देना, और खुद कई परिवार के बच्चों को अपनी पार्टी में ले आते हैं क्योंकि इन्हें सरकार बचानी है, चुनाव जीतना है। प्रधानमंत्री modi से कोई यह सवाल नहीं पूछेगा। मैं समझता हूं कि अब तो किरीट सोमैया भी पूछने के लायक नहीं रहे। अब क्या होगा इस देश का? वाकई भरी धूप में अंधेरा छा गया है। महाराष्ट्र की घटना पर ट्वीट करना शुरू कर दिया है। कहने लगे हैं कि महाराष्ट्र में bjp के जीतने के 80% चांस बढ़ गए हैं। बताइए, जिनके खिलाफ ईडी की जांच हुई हो, चल रही हो, उनके आने से bjp की जीत का चांस बढ़ता है। क्या नरेंद्र modi का चेहरा काफी नहीं है bjp की जीत के लिए? अब अजीत पवार को लाना पड़ेगा, हसन मुशरिफ को लाना पड़ेगा। ये एंकर ना समझते हैं ना पूछते हैं, केवल वाहवाही करते हैं। देश की राजनीति ईडी तय कर रही है, ईडी। आपको याद है पटना में विपक्ष की बैठक के बाद ममता बनर्जी ने क्या कहा था? उन्होंने तभी तो कह दिया था कि ईडी से डरना नहीं है, लड़ना है। साफ है विपक्ष को पता था कि ईडी का हमला होने जा रहा है।
कि bjp का तानाशाही जो गवर्नमेंट, जो डिक्टेटरशिप चला रहा है, जो एट्रोसिटीज चला रहा है, एट्रोसस टेरिबल, क्या नहीं किया। हम लोग जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है, हम लोग को उधर में पूरा राजभवन को ऑल्टरनेटिव गवर्नमेंट बना दिया। जो मर्जी करते हैं, जो अगर कोई कुछ बोलते हैं तो उसको खिलाफ में ईडी लगा देता है, सीबीआई लगा देता है। मीडिया को तो पूरा कंट्रोल किया है। और क्या चालाकी करते हैं, छुपी रुस्तम का माफी। बहुत सारे लॉयर को कोर्ट में भेजकर कोई ना कोई केस कर कर हम लोग को खिलाफ में कोई ना कोई सीबीआई होता है, नहीं तो ईडी होता है, नहीं तो पंचायत भी सीबीआई में होगा, ऐसा ऐसा होता है।
विपक्ष की राजनीति में अंतर्विरोध है, लेकिन जिस तरह से जांच एजेंसी के इस्तेमाल से विपक्ष को खत्म किया जा रहा है, इस पर नाचने गाने जैसा कुछ भी नहीं है। यह देश को समझना होगा और सोचना होगा कि क्या वो इस लोकतंत्र में विपक्ष नहीं चाहता है। अगर उसने इतना समझ लिया है तो वो एक दुर्भाग्यपूर्ण भविष्य की तरफ बढ़ने का फैसला कर चुका है।
जिस तरह से ईबी, ईडी, सीबीआई, IT जांच के बाद कई नेता bjp की तरफ जा रहे हैं या उस जांच के डर से जाने लगे हैं, इससे साफ है कि लाखों करोड़ के घोटाले करने वाले इन दिनों किस तरफ जा रहे हैं। महाराष्ट्र में राजनीति ने अपनी करवट नहीं ली है, बल्कि जांच एजेंसियों ने राजनीति पर लात मारकर उसे नीचे बिठा दिया है। जब पुलवामा मामले पर जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने बयान दिया था, तब शरद पवार ने कहा था कि मलिक ने अभी सच बात बताई है। देश में जवानों की सुरक्षा राज्य और केंद्र सरकार के हाथ में होती है। सरकारें वो काम ठीक से निभा नहीं रही हैं, इसलिए सत्ता में रहने का उन्हें अधिकार नहीं। शरद पवार को कोई नहीं जान सकता, मगर ऐसा कहने वाले प्रधानमंत्री modi के बारे में नहीं कहते हैं। वे जानते हैं, बस पूछते नहीं हैं कि आपने तो जिस पार्टी को महाभ्रष्ट कहा, उस पार्टी को अपनी सरकार का हिस्सा कैसे बना लिया। शरद पवार आज सतारा में थे। आज वे पृथ्वीराज चौहान के साथ यशवंतराव चौहान की समाधि पर गए। पवार यशवंतराव चौहान को अपना सियासी गुरु मानते थे। 3 जुलाई को गुरु पूर्णिमा के दिन उनकी समाधि पर जाते हैं। उन्होंने कहा कि आज गुरु पूर्णिमा है, इसलिए कल हमने पूरे महाराष्ट्र में आज से जनमत निर्माण का निर्णय लिया है। अगर आप इसे शुरू करना चाहते हैं, यशवंतराव चौहान की समाधि के अलावा कोई अन्य स्थान नहीं है। आपके, मेरे, सबके गुरु इस पद पर जाने और मार्गदर्शन करने का अधिकार केवल एक व्यक्ति को था और वो व्यक्ति हैं यशवंतराव चौहान साहब। पवार के इस बयान में राजनीतिक संदेश छिपा है। सतारा से वे 82 साल के सिपाही बनकर राज्य में घूमने का ऐलान कर रहे हैं। कभी पवार ने वसंत दादा पाटिल की सरकार गिरा दी थी। महाराष्ट्र की राजनीति को एक नया नेता मिला जिनकी अपनी स्वतंत्र पहचान बनी। पवार केंद्र से भी बगावत करते रहे और जरूरत पड़ने पर हाथ मिलाते रहे। आज उसी पवार के खिलाफ भतीजे अजीत पवार ने बगावत कर उन्हें चुनौती दे दी है। 5 जुलाई को पार्टी नेताओं की अहम बैठक बुलाई गई है। इससे पहले ही पवार ने उन नेताओं को पार्टी से निकालना शुरू कर दिया है जो अजीत पवार की बैठक में शामिल थे। एक सवाल और है, शरद पवार को राजनीति में कॉरपोरेट का करीबी बताया जाता है। क्या शरद पवार को कॉरपोरेट इस लड़ाई में साथ देगा? क्या वो कॉरपोरेट साथ देगा जिससे शरद पवार विपक्ष की मांग और उसके आंदोलनों के बीच मुलाकात करते हैं? शरद पवार इस खेल को अच्छी तरह से जानते हैं। काश जरा खुलकर कह पाते। शरद पवार ने मराठी में लंबा सा ट्वीट किया है। लिखा है कि महाराष्ट्र भाईचारे और आस्था का सम्मान करने वाला राज्य है, लेकिन बीच के दौर में इसी महाराष्ट्र में कोल्हापुर, संगमनेर, अकोला जैसे कुछ स्थानों पर पीढ़ियों से मिलजुल कर रह रहे समाज में एक तरह की दुश्मनी बढ़ाने की कोशिश की गई। इससे सांप्रदायिक दंगे भड़क उठे। महाराष्ट्र के लिए उचित नहीं था। पवार अपनी राजनीति की लाइन साफ कर रहे हैं। उन्होंने जो कहा हम उसका अनुवाद पढ़ रहे हैं। जब राज्य में महाविकास अघाड़ी की सरकार थी तब कुछ लोगों ने किसी न किसी तरह से उस सरकार को उखाड़ फेंकने का काम किया।
ऐसा सिर्फ महाराष्ट्र में ही नहीं बल्कि देश में अन्य जगहों पर भी किया गया। गलत प्रवृत्तियां सिर उठा रही हैं। छत्रपति शिवाजी महाराज, राजर्षि शाहू, महात्मा फूले, डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर, चौहान साहब ने महाराष्ट्र में लोकतांत्रिक तरीके से काम करने वाली राजनीतिक पार्टी को एक तरह का झटका देने की कोशिश की है। ये सभी सांप्रदायिक और समान विचारधारा वाले लोग हैं जो देश के शासन को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। पवार ने कहा है कि 1980 में जो किया फिर से दोहराएंगे। तब पांच विधायकों के ही नेता रह गए थे और जीरो से पार्टी खड़ी कर दी। बयासी साल की उम्र में शरद पवार की लड़ाई का क्या अंजाम होता है देखते हैं। उनके होते हुए भी शिवसेना टूट गई और महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी की सरकार गिर गई। शरद पवार उस सरकार को नहीं बचा सके। उनकी सरकार को गिराकर सरकार बनाने वाले शिंदे की सरकार में अजीत पवार उनकी पार्टी ncp को तोड़कर शामिल हो गए। शिंदे का भविष्य क्या होगा यह बड़ा सवाल नहीं है। बड़ा सवाल है शरद पवार का भविष्य क्या होगा। बस एक ही शिष्टाचार अभी तक नजर आ रही है, महाराष्ट्र में शरद पवार पर कोई खुलकर हमला नहीं कर रहा है। शरद पवार अजीत पवार पर खुलकर हमला नहीं कर रहे हैं। भाषा की यह शालीनता राजनीति की नरम कालीन की तरह बिछी है या इस कालीन के नीचे की कील अभी सामने आनी बाकी है। नमस्कार, मैं Ravish kumar.